Hey everyone welcome back to my channel. कैसे आप सभी लोग? होप करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। वेरी गुड मॉर्निंग तो यहाँ पे मॉर्निंग से ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और जा रही थी ब्रश करने। तो चलिए यहीं से ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। चैनल पे न्यू आए हो, मुझे पहली बार देख रहे हो, ब्लॉग अच्छा लगता है आपको मेरा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपनी फ्रेंड, फैमिली, रिश्तेदार जो भी हैं, आप वहाँ पे शेयर कर सकते हो मेरी वीडियोस को और अपना प्यार दे सकते हो, है ना। फिर उसके बाद चलिए लग जाते हैं हम अपने काम पे, क्योंकि अनिका को सुबह स्कूल जाना है तो हमें उनके लिए लंच बनाना है। तो चलिए फटाफट लंच बना लेते हैं। रात ही में मैं उनसे पूछ लेती हूँ कि आप क्या लेके जाओगे, क्या नहीं लेके जाओगे, क्योंकि फिर सुबह वो थोड़ा सा लेट उठती हैं तो फिर देर हो जाएगी हमको। इस तो बोला था मम्मा हम पराठा सब्जी लेके जाएंगे, तो मैंने कहा ठीक है पराठा सब्जी लेके जाइएगा। तो हम फटाफट बना लेते हैं सब्जी पराठा, और चलिए पहले चाय चढ़ाते हैं, है ना। तो चलिए फिर बने रहिए, फिर मिलते हैं। तो फटाफट चाय चढ़ाते हैं। और किसी ने बोला था दी आप बिना नहाए किचन में चले जाते हो, बनाने लग जाते हो। तो देखो अनिका के लिए मुझे बनाना पड़ता है, तो इतनी जल्दी सुबह सुबह नहीं नहा पाती हूँ मैं। सात बजे का उसका स्कूल है और तो फिर लेट हो जाता है। अनिका को भेजने के बाद ही मैं नहा पाती हूँ, क्योंकि मुझे उसको लंच बना के देना, फिर रेडी करना है। और कभी-कभी तो पूजा रेडी कर देती है, मैं ही बनाती रहती हूँ, और वही सारी चीज़ें हैं, तो नहीं हो पाता है सुबह सुबह इतनी जल्दी। और पानी भी नहीं आता है हमारे वहाँ सुबह, और इस वजह से और भी पापा को भी नहाना है ना सुबह, वो नहाते ही नहाते हैं, तो पापा मम्मी लोग पहले नहा लेते हैं भाभी, और हम लोग बाद ही में होता है अनिका के जाने के बाद। तो गाइस प्लीज़ एंड तक रहना। और ससुराल की जो मैंने बोला था जाने के लिए, एप्लीकेशन देने के लिए, उसके लिए मुझे धमकी मिल रही है ससुराल से, वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए फ्रेंड, और मुझे सपोर्ट की आपकी ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे भी सपोर्ट करिए जिस तरीके से आप सभी को करते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आटा लगा के रख लूँगी, और क्योंकि आटा लगा के रख लो ना तो फिर थोड़ी देर में बाद वो आटा अच्छे से मतलब गुथ जाता है, तो अच्छी सी रोटियां बनती, नहीं तो बहुत देर तक गूँथना पड़ता है ना, इसीलिए आटे को पहले ही लगा के रख लो, सही रहता है। तो चलिए फिर यही सारी चीज़ें हैं। अभी अनिका भी आ जाएंगी और फिर अनिका से भी मिलवाते हैं। तो चलिए फिर देखिए और इस ब्लॉग को एंजॉय करिए।
तो यहाँ पे हम आज आप लोगों को किसी से मिलवाने वाले हैं, जो लोग हम जैसी लड़कियों को गलत सलत बोलते हैं ना, शायद देख के ना उनको ऐसी अकल आए कि वो नहीं बोलें, क्योंकि आज एक आंटी हमारे घर पे आई, मैं तो छत पे थी, फिर मैं नीचे गई तो मैंने उनसे, मैं उनसे मिली तो उनके बारे में जाना मैंने, और बहुत संघर्ष भरी उनकी लाइफ है। और मैं भी आप लोगों को दिखाऊंगी। पहले मैं फटाफट आटा गूँथ लेती हूँ, पहले मैं चाय भी एक साइड बना रही हूँ, आटा भी गूँथना है, सब्जी भी बनानी है, है ना। तो सुबह बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं, भागम दौड़ वाले काम होते हैं, क्योंकि जब तक अनिका घर से नहीं जाएंगी तो काम नहीं ख़त्म होने वाले। फिर तो मैं फ्री हो जाती हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं करती। और जब तक अनिका का लंच वगैरह है मुझे ही बनाना पड़ता है, क्योंकि मेरा बच्चा मेरे ही हाथ से खाना पसंद करता है और मुझे उसके लिए बनाना भी अच्छा लगता है। पहले मैं अनिका और बाबू के लिए बनाती थी, लेकिन फिर बीच में मेरी कुकिंग बिल्कुल ही मैंने करनी बंद ही कर दी थी। लेकिन जब से अनिका ने स्टार्ट किया स्कूल, तब से मैंने फिर से स्टार्ट कर दिया। क्योंकि मेरा पता नहीं क्यों अब खाना बनाने में ज़्यादा मन नहीं लगता, सच बता रही हूँ मैं दिल की बात, मेरा ज़्यादा मन नहीं करता है खाना बनाने का। और फिर मैं क्या बोलने वाली थी, हाँ, ससुराल से जो मुझे धमकी मिल रही है वो मैं आप लोगों को बताऊं। मुझे जान से मारने की धमकी मिल रही कि तुम यहाँ आई ना तो तुम अनिका दोनों लोगों को मैं दोबारा तुम लोग वापस नहीं जाओगी, तुम्हारे साथ में क्या करेंगे। तो ये चीज़ मुझे बोली गई है, तो क्या बोलूँ मैं उन लोगों के बारे में, नहीं सुधरने वाले हैं वो लोग बिल्कुल भी। तो यहाँ मैं फटाफट ऐसे ही आटा लगा के फिर रख दूँगी और बाद में ये इस जब बनाना होगा पराठा फिर इसको मैं अच्छे से गूँथ लूँगी और तब तक ये अच्छे से गूँथ भी जाएगा। और मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा गर्म पानी भी साथ साथ पी रही थी मॉर्निंग में, और काम भी बराबर हो ही रहे हैं। तो चलिए चाय में दूध डालते हैं और पहले मलाई निकाल के रख लेते हैं, क्योंकि इसी से बनती है हमारे वहाँ घी। मलाई निकाल निकाल के डेली रख लिया जाता है। आप लोग भी ऐसा ही करते होंगे, है ना? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और फिर यहाँ पे मम्मी पापा को शायद कपड़े देने जा रही हैं। यहाँ पे अनिका भी आ गई हैं और अनिका को देख सकते हो बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है और बहुत ज़्यादा उनको वीक फील हो रहा है। तो कह रही है मम्मा मेरे हाथ पैर में बहुत ज़्यादा दर्द है, तो यहाँ और मेरा बिल्कुल भी स्कूल जाने का मन नहीं कर रहा है, मैं बहुत परेशान हूँ। तो मैंने कहा चलो ठीक है मत जाओ, क्योंकि बुखार से उठी है ना तो थोड़ा सा परेशान है। तो फिर मैंने कहा कोई बात नहीं। तो मैं अनिका के लिए यहाँ पे नमक वाले पराठे बनाने जा रही थी जो उसके पापा को बहुत पसंद है। इधर आ गई भाभी और वो कुछ मतलब जा रही थी दाल वाल चढ़ाने के लिए शायद। तो आटा तो मैंने लगा के रख दिया, आ, लेकिन अनिका ने, अनिका का मन नहीं है, उसका चेहरा देख के फिर मैंने कहा रहने दो। और अनिका के हेयर कट मुझे बहुत प्यारे लग रहे हैं। जब से अनिका के मैंने इस तरीके से हेयर कट किए ना, मुझे बहुत अच्छी भी लग रही है अनिका। और आप लोग बताओ कि कैसी लग रही है। तो आप चलिए पराठे सेंक ही देते हैं और जिसको चाय के साथ लेना होगा ले लेगा, फिर सब्जी बाद में ही बनेगी, इतनी जल्दी फिर सुबह सब्जी नहीं बना पाऊँगी। पहले अनिका को नाश्ता वगैरह करा दूँ, दवाई वगैरह भी पिला दूँ। और ये ऐसा बुखार आ रहा है ना कि एकदम से तोड़ के रख देता है। सही तो हो जाता है इंसान, लेकिन इतनी वीकनेस, इतनी वीकनेस, जोड़ जोड़ में दर्द रहता है उसके हर वक्त। और यही चीज़ें हैं। तो चलिए फिर बने रहिए और बताइएगा। और गाइस मुझे उधर से जो धमकी मिली है तो मैं क्या करूँ, जाऊँ कि ना जाऊँ, डर जाऊँ उन लोगों से। वो लोग तो यही चाहते हैं ना कि मैं ना आऊँ, उनको लग रहा है कि मैं इस बार आऊँगी तो ये रुपए पचास हज़ार लेके ही जाऊँगी, इस वजह से मुझे धमकी दे रहे हैं। लेकिन मेरा बच्चा, मैं बच्चे को लेके जाऊँ कि ना जाऊँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो चलिए फटाफट पराठे बना लेते हैं भाभी से बातें करते हुए। और यहाँ पे मेरा बच्चा आ गया, मुझे गले लगा रहा है क्योंकि वो परेशान, उसका चेहरा भी आप लोग देख सकते हो। और ऐसे नौटंकी कर रही है, बहुत क्यूट है मेरा बच्चा। फिर यहाँ पे चाची हमारे घर की आई हैं, दादी हैं ये हमारी, और भाभी को आशीर्वाद दे रही थी। तो यहाँ पे अनिका पता नहीं कुछ कह रही है, मुझे पता नहीं। तो यहाँ पे फटाफट मैं पराठे सेक लेती हूँ। तो पराठे मैंने गोली बनाए थे और गोल पराठे किस किस को अच्छे लगते हैं, मतलब पराठे है ना किसी भी टाइप के आप बना सकते हो, उसमें कोई वो नहीं है। अनिका अपने बालों को देख रही है, कह रही मम्मा बहुत शॉर्ट कर दिया आपने। तो यही वो आंटी हैं, तो दोपहर में मम्मी से मिलने आई थी और ये आंटी के हस्बैंड नहीं हैं, काफ़ी टाइम से नहीं है, इनके बच्चे हैं और थोड़ा सा समझदार बच्चे हो गए हैं, तो वो घर पे रुकते हैं, पढ़ाई भी करती हैं।
और ये आंटी सुबह से निकलती हैं और रात तक घर नहीं जाती हैं क्योंकि पैदल ये गांव-गांव जाके विजिट करती हैं। जो ये झोला देख रहे हो ना, इसमें पैम्पर्स हैं जो वो सेल करती हैं, किसी कंपनी से हैं और सेल करती हैं, देती हैं गांव-गांव में जाके। तो बता रही थी एक पैम्पर्स पे मुझे तीन रुपया मिलता है। तो सोचो अब तो मतलब हर जगह मेडिकल, हर जगह दुकान होती है, हर जगह सब कुछ मिल जाता है। तो कितना सेल बेचारी कर पाती होंगी, बहुत संघर्ष भरी उनकी लाइफ है। तो किसी।